काला जादू विश्वास करते हो? <laughs> नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं हूं आपका होस्ट Kabir Aditya. स्वागत है आपका मेरे नए शो पे जिसका नाम है KAHAANI KA KHAZANA। हम यहाँ पे बताएंगे horrorstories और लोगों की और भी अदर स्टोरी जो एंटरटेनिंग और इंटरेस्टिंग होगी। तो आज मुझे कहानी आई है JAIPUR राजस्थान से। मैं कहानी शुरू करने पहले से ये बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास भी कोई ऐसी इंटरेस्टिंग हॉरर एक्सपीरियंस हो या आपके दोस्तों या फैमिली मेंबर के साथ हॉरर एक्सपीरियंस हो चुका हो तो आप मुझे कहानी भेज सकते हैं मेरे INSTAGRAM पे। यहाँ पे आपको हैंडल दिख रहा होगा Kabir Aditya dot के ए। आप मुझे डीएम कीजिए, कहानी सुनाइए और अगर मुझे कहानी पसंद आई तो मैं उस पर वीडियो बना के शेयर करूँगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके नाम बदल दूं कहानी में से तो वो भी कर दूंगा आपकी प्राइवेसी के लिए। स्टोरी क्रेडिट जाएगा राहुल को, ये उनके घर के कहानी है और मैं उनके नाम बदल दूंगा क्योंकि उनकी ये रिक्वेस्ट थी। तो सबसे पहले राहुल को थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाल के मुझे कहानी सुनाई, मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी ये कहानी। आइए बिना देर करे शुरू करते हैं। तो ये कहानी है JAIPUR राजस्थान की। राहुल के परिवार वाले अच्छे खासे हंसता खेलता परिवार है, जॉइंट फैमिली है, लोग एक साथ मिलते हैं, खुश रहते हैं। और जब भी कोई शादी ब्याह का इवेंट होता है या कोई फैमिली फंक्शन होता है तो सब सारे कजन्स रिश्तेदार मिलके पार्टी करते हैं। एक बड़ा खुश मिजाज सा फैमिली है। कहानी है राहुल के मौसा और मौसी जी की। तो मौसा मौसी वो होते हैं जो आपके मम्मी के सिस्टर होती हैं, वो आपकी मौसी लगती हैं। मौसा जी उनके मौसी जी के हस्बैंड जो होते हैं। इनके हैं दो बेटे और एक बेटी। तो एक बेटे की शादी ऑलरेडी हो चुकी है, उनके एक बच्चा भी है और एक बेटा है जो अभी स्टूडेंट है, पढ़ाई कर रहा है। ये बेटी है जो उनकी कहानी है। बेटी का नाम हम देते हैं आलिया। एक दिन आलिया को घर पे रिश्ता आता है, घर पे उनके देखने आते हैं लड़के वाले, और लड़के का नाम है सुरेश। वो एक इंजीनियर है और घर वालों को, जो लड़की के घर वालों को एकदम से वो फैमिली पसंद आ जाती है और लड़कों वालों को भी लड़की वाले पसंद आ जाते हैं। तो वो ज़्यादा सोचते नहीं है कि कुंडली मिलवाना है, क्या है, बात करनी चाहिए, बैकग्राउंड चेक। उनको अच्छे से एक वाइब आ गई, पसंद आ गया एकदम से, वो उन्होंने हाँ कर दी। उनकी तरफ से भी हाँ आ गई कि भाई लड़का मुंडा इंजीनियर है, बड़ा खुश रखेगा, अच्छे घर परिवार में जाएगी मेरी लड़की, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए मुझे। मेरे बेटे और एक बेटा सेटल्ड है, एक बेटा रह गया पढ़ रहा है और मेरी बेटी भी अब सेटल हो जाएगी, अच्छे से शादी करेंगे, धूमधाम से जश्न मनाएंगे, सब खुश रहेंगे। और वही हुआ, उन्होंने बहुत जश्न मनाया, बड़ी बढ़िया तरीके से शादी की, ग्रैंड लेवल पे, कोई कमी नहीं छोड़ी लड़की वालों ने, एकदम जो मांगा था लड़का वालों ने वो भी दे दिया, ना ताव देखा, ना सुना, ना सोचा, ना रिश्तेदारों में बात की। उन्होंने स्कूटी डिमांड करी, स्कूटी भी दे दी दहेज में, उन्होंने गाड़ी डिमांड करी, गाड़ी भी दे दी दहेज में। कुछ नहीं सोचा उन्होंने, बस करते गए कि भाई हम खुश हैं, हमें लड़के वाले पसंद हैं, कर रहे हैं। उसके बाद चलते हैं, जब शादी हो गई और ब्याह करके लड़की चली गई ससुराल। कुछ दिनों में आलिया को शौक लगता है कि सुरेश जो शादी से पहले था वो बिल्कुल अलग है। वो डिप्रेशन में था और वो दवाइयाँ लेता था डिप्रेशन की और उसको सुसाइडल थॉट्स थे। वो कहता था कई बार कि मैं अपने आप को ख़त्म कर दूंगा, मैं अपने आप को मार दूंगा। अब आप सोचिए, आपकी शादी के कुछ दिनों में ही आपका पार्टनर आपको ऐसी बातें करे, क्या करोगे आप? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप क्या अगर आलिया की जगह होती तो आप क्या करते। तो ये ऐसा सिलसिला चलता रहा कुछ दिनों में फाइनली फिर आलिया परेशान होकर फूट फूट के रोती थी, उसको समझ में नहीं आता था, इतना फ्रस्ट्रेशन था। उसने पूछ ही लिया उन्होंने सुरेश से कि क्या है तुम्हारी प्रॉब्लम, इतना डिप्रेस क्यों, तुम शादी से पहले क्या थे और अब क्या हो गया, तुम्हें ये दवाइयाँ चल रही, तुमने मुझे बताया तक नहीं, तुम अपने को क्यों मारना चाहते हो, ऐसा क्या हो गया? तो सुरेश जोर जोर से चिल्ला के बोलता कि मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता था, घर वालों ने मुझे दबाव डाला मेरे पे, तभी तुमसे शादी की, मेरी कोई और गर्लफ्रेंड थी। तभी आलिया को पता चला कि सुरेश का शादी के बाद भी उस लड़के के साथ चक्कर चल रहा था, वो उससे शादी करना चाहता था, पर सुरेश के पेरेंट्स जो माँ बाप है नहीं मानते थे कि उनकी शादी हो। अपने माँ बाप के दबाव में उसने आलिया से शादी की। तो आलिया बिल्कुल परेशान हो गई, बिल्कुल फूट फूट कर रोने लगी और चली गई अपने घर। माँ बाप को अपने बताया पूरी कहानी। वो इतना फूट फूट कर रोने लगे, उनको तो समझ में नहीं आया कि क्या हो रहा है, कि कैसे हो सकता है, हम क्या करें, हम रिवर्स गियर के हम पीछे जा नहीं सकते, वो एक पैसा लग चुका है, इज्जत चली जाएगी और लड़की वाले हैं, और अगर हम फ्यूचर भी क्या है लड़की का, क्या होगा उस घर में। तो उन्होंने सोचा कि सही एक मैच्योर डिसीजन यही होगा कि हम लड़के के घर वालों से बात करते हैं। तो मौसा मौसी जो थे लड़की के घर वाले, उन्होंने बात की लड़कों के घर वालों से। तो थोड़े दिन बात की क्या हो रहा है, कैसा है, ये सब बातचीत चलती रही। तो पता चला कि लड़का मांगलिक है। आपको लगता होगा कि ये कुछ नहीं होता ज़्यादा, इनके पास भी कुछ ज़्यादा नॉलेज नहीं थी कि मांगलिक है तो क्या होता है। तो ये परेशान थे कि अब क्या करें, हम कैसे करें। मौसा मौसी जी फिर अपने पंडित जी के पास जाते, एक बाबा जी होते थे, उनसे पूछा कि आप ही बताइए क्या हो सकता है, ये इसका आगे शादी कुछ फ्यूचर है या नहीं है, हम क्या करें, हम बिल्कुल बड़ी दुविधा में हैं। तो बाबा जी ने उनसे पूछा कि कैसा हुआ, पूरी कहानी सुनी। तो उन्होंने छूटते सुनते ही बता दिया कि आपके ऊपर काला जादू किया गया है, आपके पूरे परिवार को उन्होंने वश में ले लिया है। लड़के के जो पिताजी हैं वो जादू टोटका जानते हैं और वो आपके घर जब देखने आए थे, लड़की के सर पे हाथ रख के चले गए होंगे, तब से आपके घर पे ये काला जादू और उसके आपके इफेक्ट्स हैं। को समझ में नहीं आया कि क्या हो रहा है। तो वो सोचने लग गए कि ये कैसे हो सकता है। वापस चले गए सुन के, उनको समझ में नहीं आता क्या है, कैसे करेंगे। तब उनको यही एक पता था कि अभी शादी का फ्यूचर नहीं है, ऐसे घर वालों के साथ नहीं रह पाएगी मेरी बेटी। तो जो स्कूटी और गाड़ी दी गई थी वो वापस बुला ली। जो आलिया है बहाने से गई अपने ससुराल, स्कूटी बहाने से लेके वापस घर आ गई। जो आलिया के भाई हैं वो लड़के वाले सुरेश के ऑफिस गए, उसको खूब पीटा, उसको खूब सुना, उसको खूब मारा, वो भी गाड़ी लेके वापस गए। तो ये फिर से बाबा जी के पास जब गए मौसा मौसी जी, तो पूछा कि अब हम क्या कर सकते हैं, काला जादू अगर हम पे किया गया है तो इसका क्या हो सकता है वगैरह वगैरह। और आप ये सोच रहे होंगे कि जब ये स्कूटी और गाड़ी जब दी थी तब इन्होंने इतना क्यों नहीं सोचा, ये इतना क्यों बिछ गए थे। तभी उनको एहसास होने लगा कि हमने कुछ सोचा ही क्यों नहीं, हमने रिश्तेदारों से भी नहीं पूछा कि हमें करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। उनको तब रियलाइज हुआ कि कैसे वो उनके वश में थे। उनको धीरे धीरे समझ में आने लगी, होश में आने लगी कि हम इतने वश में थे कि हमने ना बैकग्राउंड चेक किया, ना कुंडली मिलवाई, ना हमने सोचा कि हम क्या कर रहे हैं, बस हम करते गए करते गए करते गए। तो वो बाबा जी से जब बात कर रहे थे तो कैसे, किसने किया, क्या होता है, बाबा जी ने कहा कि ये आपके घर में कोई आपके घर वालों में से मिला हुआ है, उसके बिना आपके ये काला जादू हो ही नहीं सकता। अब बाबा जी को नहीं पता कौन है और ये मौसा मौसी जी भी सोच में पड़ गए कि कौन हो सकता है, ऐसा क्या है। तो मौसी जी का एकदम दिमाग ठनका एक दिन, दो चीज़ उनके साथ चीज़ें किसी के साथ हुई, तब उनको याद किया कि एक दिन जब शादी ब्याह होता है तो सारे रिश्तेदार आते हैं, तो अब आलिया की चाची आई घर पे, कुछ मदद वदद करनी होती है, काम तो इतने होते ही हैं शादी के घर पे। तो थोड़े टाइम के लिए जो मौसी जी थी वो किसी कमरे में गई और वापस आई तो पूरे घर में कहीं ना कहीं केले के पैकेट है, कहीं पे कुछ बहुत सारे केले, ये नहीं कि एक दर्जन दो दर्जन, जगह जगह कमरे के कोनों पे घरों पे कई केले के पैकेट्स रखे हुए हैं। तब उन्होंने कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, ठीक है फ्रूट्स लाए होंगे, कहीं तो रख दिए होंगे कुछ करके। तब डाउट हो गया क्या है ऐसा, क्यों है। फिर उसके बाद एक दिन शादी का फंक्शन कुछ चल रहा था घर पे, तब ऊपर जो छत पे कपड़े सूख रहे थे मौसी जी के, किसी ने जला दिए। गए ऊपर सब लोग, क्या हुआ, किसने जला दिए? तो ये चाची जो थी आलिया की, उन्होंने बताया कि हो सकता है ये पटाखों से चल गए होंगे ये वगैरह वगैरह। उनको शक क्या मौसी जी को कि ये इन्होंने ही, चाची जी ने ही जलाए हैं कपड़े जादू टोना टोटके के लिए। फिर जब ये बाबा जी को एक कहानी बताई उन्होंने, तो उन्होंने भी बताया कि ये तरीके जो भी है वो ही मिली हुई थी, चाची जी का बताया कि सही सुरख है आपका, उन्होंने ही मदद की है आपके लड़की वालों के पिताजी के साथ कि आपके परिवार को वश में लेने के लिए आप पे काला जादू किया गया है। तो फिर तब से मौसा मौसा जी ने डिसाइड किया कि मेरी बेटी आलिया ये इनके घर अब नहीं रहेगी, हम इसको वापस अपने घर ले आएंगे। और इन्होंने सीधा सुरेश और उनके परिवार पे केस ठोक दिया। कहानी खत्म नहीं होती है बॉस। केस पे क्या होता था, जब भी कोई कोर्ट हियरिंग होती थी आलिया बीमार पड़ जाती थी, वो चलने लायक नहीं रहती थी एकदम। उसी दिन उसके रात पहले इतना बीमार हो जाती थी कि वो कोर्ट में जाने लायक नहीं रहती थी। तो ये फिर से बाबा जी के पास गए और पूछा क्या है, तो उन्होंने बताया कि ये ये भी एक काला जादू का तरीका है, टोटका कर रखा है, वो कोर्ट केस चाहती नहीं कि हो। तब फिर बाबा जी ने कुछ मंत्र वंत्र किए, जो परिक्रिया होती है, पूजा पाठ या जो भी सब हुआ। उसके बाद जब भी कोर्ट हियरिंग आती थी, जब बीमार होती थी पर इतनी नहीं होती थी कि वो चल ना पाए, तो इसलिए वो कोर्ट केस में जाती थी, वो कोर्ट हियरिंग में जा सकती थी। केस ऐसे चलते रहा, अभी तक इसका सोल्यूशन नहीं निकला। अभी भी आलिया अपने घर में अपने माता पिता के साथ रहती है, जो मौसा मौसी जी हैं, अभी शादी उनकी नहीं हुई है, कुछ बहुत रिसेंट की कहानी है ये, और वो कोर्ट केस चलता रहा है। और ये आप सोच सकते हो कि जादू टोटका थोड़ा बहुत खत्म नहीं हुआ है, पर उसका असर कम हो गया है। एटलीस्ट उनके पास जो है कम से कम ऊपर वाले का हाथ है, मंत्र वंत्र जो भी है सब वो भगवान पे विश्वास करके चलते हैं। पर इनके परिवार की कहानी यहाँ पे ख़त्म नहीं होती, ये कोर्ट केस तो चल ही रहा है। अब आते हैं राहुल पे, उनकी खुद की कहानी। एक दिन उनको भी एक रिश्ता आया कोविड के वक्त, लड़की वालों की तरफ से घर में देखने आए, कोई एक रिश्तेदार हो गए जिन्होंने जो मिलवाते हैं, उन्होंने मिलवाया उनको। तो वो घर आए, देखते ही उन्होंने फैमिली को कुछ एक डाउट होने लगा बाप को देख के कि मज़ा नहीं आ रहा, उनका एटीट्यूड अच्छा नहीं लग रहा, कुछ वाइब अच्छी नहीं लग रही, तो उन्होंने रिश्ता मना कर दिया। पर तब तक लड़का और लड़की social media पे एक्सचेंज हो चुके थे, एक दूसरे से बात करने लगे थे, क्लोज हो गए थे काफ़ी, और काफ़ी इमोशनली अटैच्ड हो गए थे, तो उनका अलग से रिश्ता चल रहा था।
पर यहाँ पे अभी तक कुछ ऐसा नहीं हुआ, बस यही था कि उनका रिश्ता चल रहा है और उन्होंने बस बहुत कारण नहीं देखा, उनको लगा कि हमारे घर वाले की बनेगी नहीं उनके घर वालों के साथ, तो हम ये रिश्ता नहीं करते। कुछ बहुत उनका ये नहीं दिख रहा था कि वो जादू टोटका टाइप है। तो फिर हम जाते हैं एक दिन जिन्होंने रिश्ता ये करवाया था या मिलवाया था, उनके घर थी माता की चौकी और वहाँ पहुँचे हुए थे लड़की वाले। और जो लड़की वाले हैं उनकी मम्मी और लड़की वालों के जो मामा जी और मामी जी, जो मामा जी हैं वो राहुल के ताऊ जी के बड़े अच्छे दोस्त हैं। तो मम्मी जी जो लड़की वालों की गई, मामा जी से कहा कि अब बात कीजिए फिर से, हमें एक बार और ट्राई कीजिए कि क्या शायद मालूम रिश्ता हो जाए। तो फिर से उन्होंने कहा कि ठीक है मैं बात करूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वो गए, इन्होंने राहुल के घर वालों से बात की, एक बार सोचिए फिर से, और तब उनको पता लगा कि लड़का और लड़की भी एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं, वो ऑलरेडी इमोशनली अटैच्ड है। तो फिर राहुल के घर वालों ने कहा कि चलो ठीक है यार, लड़का लड़की खुश है, इतना भी कोई वैसा परिवार नहीं लग रहा, हम कर देते हैं। ठीक है, इन्होंने कर दिया। अब थोड़ा क्या कह सकते हैं, दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पिए, तो हम थोड़ा केयरफुली जा रहे थे, बहुत एकदम फ्रंट फुट पे नहीं थे कि हम बिल्कुल आप पे बिछ गए हैं, सोच समझ के जा रहे थे। मैंने कहानी में पढ़ा, बता रहे थे कि कोई भी इतना खुश नहीं था, उनको अंदर से वो खुशी आ नहीं रही थी। वो चाहते तो थे उनका इकलौता लड़का है, धूमधाम से हम शादी करें। उन्होंने अपना पूरा जोर लगाया, पूरे गिफ्ट शिफ्ट दिए, जो भी लेने देना होता है शादी पे, अरेंजमेंट ये वो, लड़कों वालों ने अपनी तरफ से पूरी जान लगा दी, पर वो लड़की वाले नहीं कर रहे थे। वहाँ पे उनको डाउट होने लगा कि लड़की वालों का फादर क्या है इनके प्रॉब्लम, ये क्यों नहीं कर रहे हैं, अब तो लड़का लड़की पसंद करने लगे हैं तो हम मान भी गए हैं, तो ये अब थोड़ा सा तो अब बिहेवियर बेटर करे अपना हमारे साथ, ठीक है। तो एक दिन थोड़े जो फंक्शंस होते हैं उस पर लड़की वालों की तरफ से जो अरेंजमेंट करना था वो इतना बढ़िया नहीं था, जबकि ये लड़कों वाले बिना हंड्रेड परसेंट खुशी के भी जान लगा रहे थे, उनका तब भी कोई एफर्ट नहीं आ रहा था। तो एक दिन मम्मी जी ने जो लड़के राहुल की फ़ोन किया उनको, और फ़ोन पे ऐसी कुछ काम से बात चलती, तो उन्होंने कहा कि ये हमें पसंद नहीं आ रहा कि आप लोग ऐसे व्यवहार कर रहे हैं, हम देखो रिश्ते जुड़ने वाले, हमें एक साथ बन के चलना चाहिए, अब हम एक परिवार होने वाले हैं, तो आप भी थोड़ा फंक्शन में ये एक फैसिलिटी नहीं थी, वो नहीं थी, मेरा लड़के का ये नहीं था, बेसिक चीज़ है, ये नहीं कि बहुत डिमांड थी इनकी कि हमें भी दहेज चाहिए वो है, बस ये था कि थोड़ा सा तो आप मेहनत लगाइए, थोड़ा एटीट्यूड रखिए अच्छा सा। ऐसे इनडायरेक्टली में बातचीत हुई, ठीक है, फ़ोन रख दिया जो भी है। तो अब घर वाले लड़के वाले उम्मीद में बैठे हुए थे कि उनकी तरफ से फ़ोन आएगा कि भाई साहब क्या हो गया, हमसे क्या कमी रह गई, अगर उनको दिल से अच्छे होते तो। तो ये उम्मीद में बैठे रहे बैठे रहे, तो एक दिन कॉल आया लड़की के फादर का। कुछ होता ही है भाई, एकदम से तो कोई बार कॉल नहीं उठाता, कोई खा रहा होता है, खाना वाना खा रहे होता है या कुछ बिजी थे जो राहुल के फादर, तो उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। तो उन्होंने सोचा कि फिर चलो फिर से आ जाएगा। अब आदमी कहता ही है कि भाई एक बार कॉल किया नहीं उठाया, ठीक है बिजी होंगे, थोड़ी देर बाद ट्राई कर लेंगे, आधे घंटे बाद, बीस मिनट बाद, एक घंटे बाद। अगले दिन सुबह कोई कॉल नहीं आया। तो इनको सोचने लगे कि अब क्या करें हम, हाँ तो हो गई है, बहुत ज़्यादा फंक्शन भी नहीं है, बट क्या करें।
क्या ये एक्चुअल में शादी बन पाएगी नहीं, क्योंकि ऑलरेडी वो झेल चुके थे अपने घर में मौसा मौसी जी की बेटी को लेकर। तो इन्होंने सोचा कि यार हम एक बड़ा कदम उठाने से पहले पंडित जी के पास जाते हैं। एक पंडित जी के पास गए, उनसे कुंडलियाँ मिलवाई, उन्होंने छूटते ही कह दी कि ये कुंडली बिल्कुल नहीं मिल सकती, ये लड़की मांगलिक है और लड़का मांगलिक नहीं है आपका, ये इनकी बिल्कुल नहीं बनेगी, अच्छा नहीं है, आप ये रिश्ता तोड़ दीजिए, मत कीजिए। उनसे शौक कि भाई इन्होंने तो बताया नहीं कि लड़की भी मांगलिक है, कैसे हो सकता है ये। ठीक है, वो फिर से एक दूसरे पंडित जी के पास गए, फिर से वही सेम बात हुई। तो उनको फिर कंफर्म हुआ कि अब तो भाई हम रिस्क नहीं ले सकते जो ऑलरेडी हमारे घर में चल रहा है। उन्होंने लड़की वालों को मना कर दिया कि हम ये रिश्ता नहीं करेंगे। ऑलरेडी उनकी बन नहीं रही थी परिवार वालों की, और ऊपर से वो लड़की मांगलिक भी थी, तो उन्हें जो एक्सपीरियंस पहले का था घर में वो अब फिर से वो गलती नहीं दोहराना चाहते, तो उन्होंने सिर्फ मना कर दिया और कुछ नहीं। फिर जो लड़की वाले उन्होंने फिर बहुत मनाने की कोशिश की कि हम पूजा कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, आप कर लीजिए वो। फिर भी इनको अंदर से था कि नहीं करना, बस उन्होंने ठान ली थी कि रिश्ता नहीं करना। राहुल एक बार कमरे में बैठा हुआ था, अपने फ़ोन चला रहा था। हम होते ही भाई रील्स देखते रहते हैं यूं यूं कर करके। अब आप सोचिए, अब आप अगर आप सोने लगते हैं तो पाँच मिनट दस मिनट कुछ तो लगता होगा टाइम कि सोने लगा। जो शुरू का टाइम में होता है कि मैं अभी एकदम गहरी नींद में नहीं आता आदमी, एकदम से तो नहीं आता ना गहरी नींद। अब आप सोचिए फ़ोन चलाते हुए पूरी लाइट्स ऑन है, बैठे हो और आप फ़ोन चला रहे हो, बैठे बैठे बेहोश बेहोश, और ये एक बार नहीं दो बार नहीं कई बार होने लगा। बैठे बैठे वो फ़ोन चला रहे बेहोश हो जाता। और बेहोशी में उसको सपने आते थे, सपनों में कि कोई उसको धमका रहा है, डरा रहा है, मुंह पे पानी फेंक रहा है, दवाइयाँ फेंक रहा है, कोई उसके ऊपर आके बैठ रहा है, ऐसे ऐसे सपने आने लगे उसको, और वो डर जाता था कि क्या हो रहा है। उठता था तो उसको पता ही नहीं होता कि मैं कब सोया। दिन में भी कई बार होता था उसके साथ कि फोन चलाते चलाते एकदम बेहोश, जैसे किसी ने बटन दबा दिया उसका, मशीन ऑफ कर दी, एकदम कौन सो गए। फिर से ये बाबा जी के पास गए कि ऐसा ऐसा बात है, ये क्या हो रहा है। तब उन्होंने बताया कि ये काला जादू से आपको अपने वंश में लेने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए राहुल जो है आपका लड़के को ऐसे होता है बार बार। तो फिर से पंडित जी ने जो भी बाबा जी ने मंत्र वंत्र किए, पूजा पाठ की जो भी, तब जाके बाद में राहुल को ये हो रहा था वो सब खत्म हो गया। तो यही कहानी है राहुल की, उनके घर वालों की। वो कोर्ट केस तो अभी भी चल रहा है और राहुल की शादी होते होते उनकी बच गई। और ये काला जादू जो भी है, उन्होंने मुझे स्पेशल बताया कि ये एक आप मैसेज दीजिए, किसी पे भी पूरी तरीके से एकदम से विश्वास मत कीजिए, खास करके जब आप शादी करने जा रहे हो। और प्लीज़ पंडित जैसे अच्छे से सलाह कीजिए, कुंडली मिलवा के उसी चीज़ को ही मानिए कि क्या कुंडली मिलके अच्छा रिश्ता बनेगा कि नहीं बनेगा। लव मैरिज वगैरह अपनी जगह ठीक है, बट कुंडली मिलवाना मत भूलेगा, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। जो बाकी घर वाले हैं वो किसी भी हद तक कोई ना कोई जा सकते हैं। तो यही थी आज की कहानी। अगर आपको पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। क्या आपको लगता है काला जादू होता है या नहीं होता, कमेंट सेक्शन में डालिएगा। और अगर आपको आपके पास कोई कहानी है तो मुझे INSTAGRAM पे डीएम कीजिएगा, ये रही मेरी आईडी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी कोई नई वीडियो आएगी सीधा आपको नोटिफिकेशन आएगी कि भाई की एक नई वीडियो आ गई। तो thank you so much for listening और thank you so much Rahul ये कहानी शेयर करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपना टाइम निकाला। अगले वीडियो तक के लिए स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.